तो जैमिनी सिद्धांत का एक बहुत बड़ा मूल मंत्र ये है कि जब महर्षि जैमिनी ने इसको साधना स्टार्ट किया, जब इसके पीछे समय देना स्टार्ट किया, तो उन्होंने कुछ ऐसी चीजें देखी हैं जिससे जो है एक सेंटेंस को एक शब्द में बदला जा सकता है। <clears throat> जिस तरह से पराशरी ज्योतिष क्या होता है, वो हर चीज का विस्तार होता है, हर चीज को डिटेल में समझना, विस्तार से समझना। तो जैमिनी महर्षि ने शुरुआत की इसी विस्तार को मिनिमाइज करना, शॉर्टकट, जितना ज्यादा शॉर्ट में लाया जा सके। ठीक है, अदर प्रोसेस में भी ऑलमोस्ट इस तरह के ही काम होते हैं। जैसे अगर आप जाएं भृगु नंदी नाड़ी, तो उसमें भी कॉम्बिनेशंस और युतियों के ऊपर ज्यादा ध्यान दिया जाता है। लेकिन जैमिनी ज्योतिष जो है वो पर्टिकुलरली एक ऐसे विजन को दिखाता है, एक ऐसे एंगल को दिखाता है जो एस्ट्रोलॉजी को और भी ज्यादा सहज और इजी बनाता है। स्पेशली अगर कुछ चीजों का प्रिडिक्शन करना हो तो प्रिडिक्शन में ये बहुत ज्यादा हेल्प करता है। पर्टिकुलरली अगर ग्रहों की बात करें और उनके भावों की बात करें, राशियों की बात करें, उसको समझने में और उसका इंटरप्रिटेशन करने में काफी ज्यादा हेल्प करता है, इजी बना देता है एक्चुअली प्रोसेस। तो सबसे पहले जो इनका जो मूल सिद्धांत है वो है दृष्टि। जैसे पराशरी ज्योतिष में हम जो वैदिक ज्योतिष है उसमें दृष्टियां किस चीज की होती हैं, ग्रहों की दृष्टि बताई गई, जबकि जैमिनी ज्योतिष में बताया गया है राशियों की दृष्टि। जो 12 राशियां हैं ये एक दूसरे को किस तरह से दृष्टि देती है और दृष्टि का कितना प्रभाव उनको पड़ता है, पर्टिकुलरली उस ग्रह दशा के अंतर्गत ये चीजें आती हैं, उस हिसाब से इसमें बताया गया। और अगर देखा जाए तो जो वैदिक ग्रहों की दशाएं होती है वहां उस जगह पे यहाँ पर जो है अलग, जैसे चर दशा, मंडुक दशा, Narayan Dasha, नमांश दशा, इस तरह की दशाएं होती है। इनकी दशाएं भी थोड़ी अलग टाइप की, लेकिन है अगर आप समझ गए, अगर जिनका बेसिक क्लियर है, यानी कि एस्ट्रोलॉजी में अगर आपने वैदिक में अपना बेसिक थोड़ा क्लियर रखा है तो इसको समझने में ज्यादा मुश्किल नहीं हो। जैसे अगर आप लोगों को राशियों के बारे में अच्छे से पता है, 12 राशियों का नेचर, 12 राशियों का स्वभाव क्या है, ग्रहों के बारे में अच्छे से पता है, उसके बाद भावों के बारे में अगर अच्छे से पता है, तो समझ लीजिए कि ये समझने में ज्यादा मुश्किल नहीं लगेगा। थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ता है, क्योंकि ये ना, जैसे अगर आप लोगों में से किसी ने अगर होंगे, शायद लाल किताब वाले भी होंगे, तो लाल किताब के साथ बहुत ज्यादा ये मैटर करता है। लाल किताब का कैसा सिस्टम है कि एक फ्रेम है कि हर चीज को हम पहला दूसरे भावों से हम कनेक्ट करते हैं, उसमें राशियों को उतना ज्यादा वैल्यू नहीं दिया जाता जितना भावों को दिया जाता है। तो ठीक जैमिनी ज्योतिष में भी कुछ वैसे ही बातें आती है, लेकिन थोड़ा सा प्रोसेस अलग है। लेकिन ये भी उसी तरह का काम करता है, जैसे कहते हैं ना दाल में तड़का लगाना, तो ये वैदिक में तड़का लगाने जैसा ही एक सिस्टम है। तो आज क्योंकि आज फर्स्ट बिल्कुल वेबिनार है, तो यहाँ पर शुरुआत हम लोग दृष्टि राशियों के ऊपर ही करेंगे। राशियों की दृष्टि और उसके प्रभाव किस तरह से कैसे पड़ते हैं।
<clears throat> देखिए, जैमिनी सिद्धांत में राशियों को वैल्यू बहुत ज्यादा दिया गया है। इसमें कहा गया है कि जिसमें जिस तरह से हम वैदिक में जिस तरह से बताया गया है कि चर राशि, स्थिर राशि और द्विस्वभाव राशि। चर राशि जितने हैं 1, 4, 7 और 10। स्थिर राशि कौन से हैं? 2, 5, 8 और 11। और द्विस्वभाव राशि है 3, 6, 9 और 12। तो इनका अपना अपना स्थान है, इनकी अपनी अपनी दृष्टि है। जैसे प्रत्येक चर राशि अपने निकटतम स्थिर राशि को छोड़कर अन्य स्थिर राशि पर अपनी दृष्टि होती है। जैसे मैं थोड़ा सा स्क्रीन शेयर कर देता हूँ, आप लोगों को स्क्रीन दिख रहा है ना?
Screen is visible, visible.
screen दिखाई? Okay. जैसे चर राशि है तो प्रत्येक चर राशि अपनी निकटतम स्थिर राशि को छोड़कर, क्या है इसमें? मेष चर है, कर्क चर है, तुला चर है और मकर चर राशियों में। तो ये अपने निकटतम स्थिर यानी जस्ट उनका सेकंड स्थान जो है, इस राशि को छोड़कर बाकी सारे चर राशियों में इसकी दृष्टि होती है। ठीक है, पर्टिकुलर चर राशियों में, ठीक जैसे मेष में हुआ, इसी प्रकार से कर्क वाले जो है, कर्क राशि जो है, ये अपने सेकंड हाउस को छोड़कर आठवें घर में दृष्टि होगी, इसमें दृष्टि होगी और इसमें दृष्टि होगी। ठीक उसी तरह तुला में, तुला राशि वाले अपने दूसरे घर को छोड़कर इनको नहीं, इनकी दृष्टि नहीं पड़ेगी। उसके बाद जाएंगे कुंभ में, वृषभ में और सिंह में। और मकर वाले इसको छोड़कर इनकी दृष्टि वृषभ में, सिंह में और वृश्चिक में, इनकी दृष्टियां जाती। ठीक है, इसका एक बहुत सुंदर एक चार्ट बना हुआ है, मेष राशि वृषभ राशि का एक चार्ट बना हुआ है। जब आप लोग जब इसके ऊपर अध्ययन करेंगे, जब विस्तारित रूप से इसे पढ़ेंगे, तो उसमें मैं पूरा उसका टोटल चार्ट बता दूंगा। चार्ट रहने से क्या होता है कि आपको समझ में आता है, याद रहता है, मेमोरी भी अच्छी रहती है और उसको समझ मतलब याद करने में भी अच्छी रहती है। मतलब कि एक तरह से एक फोटोग्राफिक मेमोरी अगर दिमाग में बैठ जाए कि ये चार्ट है, इसके हिसाब से चलना है, तो कैलकुलेशन करने में भी ईजी होता है।
अगर इसी तरह से इन भावों में अगर कोई ग्रह है, जैसे चर राशि में यहाँ पर मंगल बैठा है, तो यहाँ पर इस भाव की वजह से मंगल का भी प्रभाव जो है, जिन जिन भावों में इस राशि की दृष्टि पड़ रही है उन उन भावों में मंगल का भी प्रभाव देखने को मिलेगा। जो भी प्लैनेट हो, मैंने तो यहाँ सिर्फ उदाहरण लिया है, जो भी प्लैनेट वहां बैठा हो उस प्लैनेट से रिलेटेड जो भी उस प्लैनेट की शक्तियां हैं या कारकत्व है, उसका इफेक्ट बाकी जहां जहां पे राशि दृष्टि दे रही है उसका भी सहयोग वहां पर मिलता है।
कर नहीं रहे हैं, ऐसी फ्री की चीज है, टाइम पास करें क्या है।
ठीक है, तो राशियां इसलिए जरूरी है यहाँ पर क्योंकि राशियों को बहुत ज्यादा महत्व दिया गया है। राशियां सबसे ज्यादा, देखिए क्या होता है नॉर्मली ग्रह जो है, आप जब तारा मतलब आकाश मंडल में जब हम लोग देखते हैं तो ग्रह जो है अपने एक्सेस में घूम रहे हैं, लेकिन वो हमेशा ना राशियों के बीच में उसका एक पर्टिकुलर एक्सेस है, पर्टिकुलर ऑर्बिट है जो उस नक्षत्रों से होते हुए उसको निकलना है। तो नक्षत्र जो है वो स्थिरता के साथ पड़े हुए, नक्षत्र कभी ज्यादा मूवमेंट नहीं दिखाते, वो स्थिर है। इसलिए जैमिनी ऋषि ने ये देखा कि अगर ग्रह अपनी दृष्टि देते हैं तो अस्थिर होने की वजह से उनकी दृष्टि ज्यादा प्रभावकारी नहीं हो सकती है, लेकिन पराशर में इसको बहुत ज्यादा महत्व दिया गया है। उन्होंने ग्रहों को छोड़कर जब देखा कि उनके नक्षत्र जो है या राशियां जो है वो स्थिर है, वो अपनी जगह से हिलते डुलते नहीं, वो अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलते, तब उनने ये चीज नोटिस किया कि अगर राशियां हिलते नहीं है अपनी जगह पे, कहीं मूवमेंट नहीं है, तो उनकी दृष्टि ज्यादा प्रोमिनेंट होगी, ज्यादा प्रभावशाली होगी। तो उस हिसाब से उन्होंने इस चीज को बहुत अच्छे तरीके से व्याख्या किया है, बहुत अच्छे तरीके से समझाया है। दशा अंतर्दशा के हिसाब से जो चर कारक दशाएं आती है इसमें, इसके अंतर्गत कि कौन सी राशि की दशा कब आती है, किस राशि के बाद कौन सी राशि की दशा आती है, इसको हम आगे जो है इस पूरे इसमें कोर्स में पढ़ेंगे। अब आते हैं कारकांश, जो जैमिनी का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। कारकांश को यहाँ पर जैमिनी ऋषि ने बहुत सुंदर तरीके से बांटा हुआ है डिग्री सिस्टम के हिसाब से, भोगांश के हिसाब से। भोगांश जो होता है वो डिग्री को कहा गया है। तो भोगांश कैसा होता है कि जिस भी राशि में, क्योंकि राशि को प्रधानता दी गई है, राशि में जितने डिग्री पर ग्रह होते हैं वो उस ग्रह की शक्ति को बताते हैं, उसके कारकांश को बताते हैं। तो मेनली सात तरह के कारकांश बताए गए हैं। पहला है आत्मा कारक, आमत्य कारक, भ्रातृकारक, मातृकारक, पुत्र कारक, ज्ञाति कारक और दारा कारक।
तो अगर हम देखें जो नेचुरल है, नेचुरल आत्माकारक ग्रह जो है वो सूर्य को माना गया है, लेकिन विभिन्न कुंडलियों में जैसे जैसे जिसकी डिग्री होती है उस हिसाब से होता है। तो आत्माकारक कौन सा ग्रह होता है? अगर किसी की चार्ट में, किसी के कुंडली में डिग्रीकली कोई भी ग्रह, राहु केतु को छोड़कर कोई भी ग्रह अपने उच्चतम डिग्री में है, जैसे किसी के कुंडली में मंगल जो है बिल्कुल 29 डिग्री में, 28 या 24 डिग्री का है, उसके आगे कोई हाईएस्ट डिग्री में कोई दूसरा प्लैनेट नहीं है, तो वो वाला प्लैनेट व्यक्ति का आत्मा कारक होगा। ऐसा प्लैनेट जिसकी डिग्री हाईएस्ट हो वो व्यक्ति का आत्मा कारक होगा, यानी कि उसकी एनर्जी जो है उस पर्टिकुलर प्लैनेट के रिलेटेड चीजों के आसपास चलेंगी। मतलब उस व्यक्ति के जीवन में पर्टिकुलरली आत्मा कारक ग्रह की ही एनर्जी आसपास रहेगी। ऐसा व्यक्ति उस काम को बहुत निष्ठा के साथ करेगा। एक्चुअली होता ही है कि आत्मा कारक ग्रह क्यों मिलते हैं लोगों को? आत्मा कारक ग्रह मिलते हैं कि आपने जिस चीज पे ऑलरेडी मास्टरी करी हुई, अगर आपकी कुंडली में देखें कोई प्लैनेट अपने टॉप मोस्ट डिग्री में है, उच्चतम अवस्था में है या उच्चतम डिग्री में बैठे हैं, चाहे वो 29 में ही क्यों ना हो, 30 मतलब 30 के आसपास पहुंचने वाले हैं, उसमें 0 डिग्री में आ जाए, 30 के बाद 0 ही काउंट होता है, तो 29 डिग्री में भी अगर पड़े हुए हैं तो भी वो प्लैनेट जो है आत्मा कारक होगा। उस व्यक्ति का नेचर, स्वभाव, सोचने का तरीका, काम करने का तरीका उसी पर्टिकुलर प्लैनेट के एनर्जी के आसपास ही रहेगा। सपोज किसी का अगर आत्माकारक शनि है तो ऐसा व्यक्ति बहुत कर्मठ होगा, ये दिन दुखियों की हेल्प करने वाला होगा, ये अक्सर जो है ना मतलब मेहनत कश तो होगा, लेकिन ये इसका मेन मोटो होता है कि सबका साथ, सबको एक साथ लेकर चलने का इनका वो रहता है मत। जब किसी को भी अंडर एस्टिमेट नहीं करते, सबको इक्वली वैल्यू देकर चलते हैं। बट वही कि शनि अगर आत्मा कारक हो जाता है तो व्यक्ति थोड़ा आलसी भी होता है, वो कभी भी किसी काम को जल्दीबाजी में नहीं करता, टेंशन में लेके नहीं करता। ऐसे व्यक्ति को आप देखेंगे ठीक है चलो कोई बात नहीं, थोड़ा लेट ही सही, लेकिन slow and steady wins the race, इनका यही होता है, कछुए जैसा इनका, इनके अंदर प्रॉपर्टीज होती है। लेकिन शनि क्या है कि मेहनत बहुत करवाता है, तो ऐसे व्यक्ति मेहनती बहुत होते हैं। ये जब तक अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं करते तब तक वो लगातार मेहनत करते रहे। इसी तरह डिफरेंट प्लैनेट्स का डिफरेंट एस्पेक्ट है, जैसे अगर किसी का मंगल आ गया आत्मा कारक में, तो ऐसा व्यक्ति देखना, ऐसे व्यक्ति के आसपास ना अपने इनके भाइयों का बहुत ज्यादा इफेक्ट मिलेगा, इनके भाई बहुत ज्यादा इनका सहयोग करेंगे।
ये व्यक्ति बचपन से ही ना बहुत ज्यादा हाई एनर्जी वाला हो, स्पोर्ट्स में भाग लेने वाला, इवन डिफेंस में, डिफेंस एकेडमी जैसे एनडीए वगैरह में एक ही चांस में ऐसे लोग क्लियर कर लेते हैं। या अगर जैसे एक रिसेंटली एक चार्ट देखा था, वो सीआईएसएफ में है, ऑलरेडी नौकरी कर रहे हैं, 12 साल हो गया, तो उनके चार्ट में मैंने देखा था मंगल आत्मा कारक, सीआईएसएफ में उनका मतलब फर्स्ट चांस में हुआ है, मतलब उनको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। वो 18 कंप्लीट करते हैं, 12 क्रॉस करते हैं, 12 पास करने के बाद वो सीधा जो है सीआईएसएफ के उस बहाली में चले जाते हैं, ग्राउंड टेस्ट हो जाता है, उसके बाद अंदर जाके भी इंटरव्यू होता है बहुत जल्दी, मतलब एक ही बार में उनके कोई बाधा नहीं थी। वो कह रहे मेरा सीआईएसएफ की नौकरी बहुत आसान, मेरे को जितना टफ लग रहा था उतनी आसानी से ये मेरा काम हो गया। तो मंगल जो है डिफेंस सेक्टर में उनको लेके गया, क्योंकि उच्चतम जो ग्रह होते हैं वो व्यक्ति को पास्ट लाइफ कर्मा में उस चीज के ऊपर एक्सपर्टीज देते हैं। तो ऐसा व्यक्ति पर्टिकुलर उस प्लेनेट की एनर्जी में बहुत ज्यादा रमा हुआ रहता है, पूरा एकदम उसी के आसपास का रहता है। दूसरा आता है आमात्य कारक। आमात्य कारक क्या होता है? आमात्य कारक से आत्मा कारक से कम भोगांश में स्थित ग्रह को आमात्य कारक कहते हैं, यानी कि आत्मा कारक से ठीक बाद वाला जो प्लेनेट है जिसकी डिग्री है वो कहलाता है आमात्य कारक। यह जो अमत्य कारक है यह पूरे कुंडली का प्रधानमंत्री होता है, यानी कि सलाह देने वाला। आप किस तरह के कर्म को करेंगे, कर्म का नियंत्रण किस तरह से होगा, उसको देखा जाता है। और ये पर्टिकुलरली जैसे आत्मा कारक का जो इफेक्ट है वो कैसे देखते हैं, आत्मा कारक को मैं पहले थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर लेता हूँ। आत्मा कारक जो है ग्रह का बल, स्थान, सामान्यतः कुंडली के बल को दर्शाता है। आत्मा स्वयं, भौतिक स्वरूप और प्रथम भाव के कारकत्व को यह देता है। जैसे हम वैदिक कुंडली को अगर देखें, वैदिक कुंडली में देखें हम पहले स्थान को एक नंबर जो दिख रहा है यहाँ पर, इसको हम लगन मानते हैं हमेशा, ठीक है ना। तो लगन को रिप्रेजेंट करता है आत्मा कारक ग्रह। अगर किसी की कुंडली में आत्मा कारक ग्रह कोई भी प्लैनेट बना हुआ है तो वो व्यक्ति का समझ लीजिए कि एक लग्नेश की तरह काम करेगा, भले उसका लग्नेश के साथ उसका कनेक्शन नहीं बैठ रहा, लग्नेश शुक्र बना हो और आत्मा कारक बन गया हो मंगल, लेकिन वो इफेक्ट, वो पर्टिकुलर प्लैनेट यानी मंगल जो है वो लग्नेश की तरह इफेक्ट देगा। अमत्य कारक में किस तरह का इफेक्ट मिलता है? अमत्य कारक जो है, क्योंकि उसको प्रधानमंत्री या मंत्री या सलाहकार कहा जाता है, ऐसा प्लैनेट जो पूरे उस उनके सातों प्लैनेट्स को सलाह देने वाला प्लैनेट होता है। उससे देखते हैं दशम भाव, द्वितीय भाव, यानी कर्म और धन, सामाजिक स्थिति और सलाहकार, इसके कारकत्व गुण होते हैं।
ठीक है। मेनली ये जो प्लैनेट है, मतलब सेकेंड डिग्री का जो प्लैनेट है, सेकंड हाईएस्ट, उसका काम होगा आपके कर्म और आपके धन के ऊपर कैसी पकड़ होगी, या आप किस तरह से दूसरों की सलाह लेकर काम करेंगे या दूसरों को सलाह देकर काम करेंगे। आमत्य कारक इंपॉर्टेंट बहुत होता है। क्यों इसको इसलिए कहा जाता है क्यों आमत्य कारक जो है ना वो आपका माइंड है, माइंडसेट है, ठीक है। आत्मा कारक क्या है? वो आपकी आत्मा है, वो एनर्जी आप लेकर आए और उस एनर्जी का यूज करके आप किस माइंडसेट पे जाना चाहते हैं, आपका थॉट प्रोसेस क्या है, आपका बिलीफ सिस्टम कहाँ पे आपको ले जा सकता है। अगर किसी की कुंडली में आत्मा कारक और आमत्य कारक की जो युति है या परस्पर एक दूसरे को दृष्टि पड़ जाए या एक दूसरे के साथ रह जाए, तो ऐसे व्यक्ति का माइंडसेट बहुत हाई लेवल का होता है। ऐसे लोग देखेंगे बहुत गोल ओरिएंटेड होते हैं, क्योंकि इनकी आत्मा को सलाह देने वाला इनका बुद्धि उनके साथ होता है। एक तरह से आप कह सकते हैं कि सेकंड हाईएस्ट जो प्लेनेट है ये बुद्धि का कारक भी है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये अच्छे सलाह और अच्छे इंट्यूशन के साथ अपने करियर में आगे बढ़ता है और बहुत तरक्की करता है। और सिर्फ और सिर्फ जैसे कहते हैं ना कि अपने आप के ऊपर ऐसे लोग बहुत ज्यादा काम करते हुए दिखेंगे, सेल्फ सजेशंस देते हैं ऐसे लोग, सेल्फ मोटिवेशन में रहते हैं, इनको किसी थर्ड पर्सन की जरूरत नहीं पड़ती, ये अपने आप को हमेशा मोटिवेट रखते हैं, एक्टिव रखते हैं। इसके बाद थर्ड आता है, मतलब थर्ड हाईएस्ट जो प्लेनेट होगा जिसका भोगांश आमत्य कारक से थोड़ा सा कम होगा या नेक्स्ट होगा, उसको कहा जाता है भातृ कारक, यानी भ्राता, सहोदर, भाई बहनों का कनेक्शन। जैसे कुंडली में हम लोग देखते हैं, जो वैदिक कुंडली में देखते हैं, तीसरा घर छोटे भाई बहनों का और 11वां घर बड़े भाई बहनों का, ठीक है। लेकिन यहाँ पर भ्रातृ कारक जो प्लेनेट होगा वो सब मतलब छोटे भाई बहन, भाई बहन के साथ रिलेशनशिप कैसा होगा उसके ऊपर देखा जाता है। और साथ में पिता का कारक भी कहा गया है, इसी भ्रातृ कारक ग्रह को पिता का कारक भी कहा गया है। ये भाव, ये ग्रह जो है स्पेशली तृतीय भाव, नवम भाव, यानी तीसरा आपका चेष्टा कोशिश और नवम भाव आपका भाग्य, इन भावों की स्थिति को ये देता है, इन भावों से रिलेटेड फल को देता है। ऐसे जगह पे मतलब कि भ्रातृकारक जो स्थान होता है, ये एक्चुअली अगर देखा जाए, आप जो स्ट्रैटेजी बनाते हैं किसी भी चीज को करने के लिए, जैसे आत्मा ने क्या किया, आत्मा का अपना एक स्वरूप है जहां पर उसकी एक पर्टिकुलर प्लैनेट की एनर्जी है। दूसरा अमत्य ने क्या किया, वहां पर अपना दिमाग और बुद्धि और सलाह के साथ उस एनर्जी को आगे बढ़ाने के लिए, मतलब उन्नति देने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए कोशिश की और उसको सलाह अच्छा दिया। अब भ्रातृकारक क्या कर रहा है, वो जो सलाह, वो जो उत्साह उसको मिला हुआ है उसको इम्प्लीमेंट करना है।
क्योंकि तीसरे भाव और नवम भाव को ये दिखा रहा है, इसलिए implementation third house and ninth house, इसके इफेक्ट्स को ये देता है। यानी आपने जो थॉट प्रोसेस बनाया है अब उसका इंप्लीमेंटेशन करने का समय आ गया। भ्रातृकारक ग्रह जो है वो इंप्लीमेंट करवाता है चीजों को, वास्तविकता में परिवर्तन करता है। आप जो प्लान्स बनाते हैं या प्लान्स के पीछे काम करते हैं कि आपको पर्टिकुलरली इस तरीके से आगे बढ़ना है, उस चीज को भ्रातृकारक ग्रह देता है। और अपने भाई बहनों के साथ कनेक्शन, उनके साथ कितना लगाव रहेगा, दुश्मनी होगी, प्यार बना रहेगा या मन मुटाव रहेगा, ये सारा जो है भ्रातृकारक ग्रह दे देता है। इसके बाद चौथे नंबर पे आते हैं मातृकारक ग्रह। देखिए मातृकारक ग्रह इसलिए चौथे नंबर को, मतलब कि ये जो है अब भ्रातृकारक ग्रह के बाद वाले फोर्थ हाईएस्ट डिग्री वाले प्लैनेट है उसका। यह भाव चतुर्थ भाव माता, घर, वाहन और सुख का कारक होता है। फोर्थ हाउस से रिलेटेड ये सारे काम को देता है। सीरीज वाइज ही चल रहा है। देखिए लगन पहला, दूसरा जो है धन भाव और कर्म भाव को लिया हुआ है, तीसरा जो है वो थर्ड एंड नाइन्थ को लिया हुआ है, चौथा जो है वो मातृकारक माता को लिया हुआ है। चौथे घर सुख संपत्ति, जो उसको जो कहा जाता है अचल संपत्ति, जमीन जायदाद, प्रॉपर्टीज, वाहन, ये सारी चीजें जो है मातृकारक ग्रह देता है। जिसका मातृकारक ग्रह अच्छा है, अच्छी अवस्था में, चाहे वो अकेले हो या अपने उच्चतम अवस्था में रहे, तो ऐसे लोगों को सुख से बहुत, मतलब सुख बहुत मिलता है, इनको बिना एफर्ट किए सुख मिलता है। तो मातृकारक ग्रह जो है मेनली चौथे भाव से रिलेटेड चीजों को देता है। ऐसे लोगों को प्रारंभिक शिक्षा बहुत अच्छी होती है, संपत्ति अच्छा बनाते हैं, आवास परिवर्तन या संस्कृति का भी कारक होता है, यानी कि ऐसे लोगों का संस्कार कैसे है, इनका बैकग्राउंड कैसा है, वो भी मातृकारक ग्रह से पता चल जाता है। पांचवा आता है पुत्र कारक, जो फिफ्थ हाईएस्ट प्लैनेट है वो पुत्र कारक होता है। पुत्र कारक क्या होता है? पुत्र कारक बुद्धि, उच्च शिक्षा, रचनात्मकता, भाग्य और व्यवसाय परिवर्तन दर्शाता है। स्पेशली ये जो है पांचवें घर को, फिफ्थ हाउस, ठीक है, फिफ्थ हाउस को एक्टिवेट करता है, फिफ्थ हाउस से रिलेटेड चीजें देता है। फिफ्थ हाउस से हम क्या क्या देखते हैं नॉर्मली अगर हम देखें वैदिक में, पुत्र कारक, बौद्धिक क्षमता, उच्च शिक्षा, रचनात्मकता, और कोई भी काम में आप कितना ग्रोथ करेंगे, आपका माइंडसेट, आपका थॉट प्रोसेस, ये पुत्र कारक ग्रह देते हैं। पर्टिकुलरली पुत्र कारक ग्रह अगर किसी के भी कुंडली में सपोज ऐसा हो गया जो काफी थोड़ा स्ट्रांग उग्र टाइप है, जैसे सपोज किसी का पुत्र कारक ग्रह सूर्य बन गया, तो ऐसे लोगों का जो संतान होंगी वो बहुत तेजस्वी होती है, बहुत ताकतवर, एक्टिव।
तो यहाँ पर प्लैनेट की जो भूमिका है वो ये है, इतनी है कि प्लैनेट का पर्टिकुलर जो नेचर है, जो स्वभाव है, जिस तरह का रिजल्ट वो दे सकते हैं, वो आपके कारकांश के साथ कनेक्ट जब करते हैं तो उस पर्टिकुलरली प्लैनेट से रिलेटेड ही आपके बच्चों, जैसे मैंने अभी पांचवा का उदाहरण दिया, तो पांचवें आपके उस पर्टिकुलर प्लैनेट से रिलेटेड ही आपके बच्चे के अंदर नेचर आपको मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ इतना ही नहीं, जो पुत्र कारक ग्रह जो है ये आपके शिक्षा को दिखाता है। शिक्षा यानी आपका ज्ञान कितना विस्तार ले सकता है। शिक्षा मतलब जरूरी नहीं है कि आप स्कूल या कॉलेज की शिक्षा की बात करें, शिक्षा वो भी है जो आप स्कूल कॉलेज के बाद भी कंटिन्यू करते हैं। शिक्षा वो भी है जो व्यवहारिक ज्ञान है, जो आप वास्तविक रूप से लोगों के बीच में सीखते जाते हैं। अपना जो भी बेसिक आपने कोर्स किया हो, बेसिक एजुकेशन जो भी कंप्लीट किया हो, लेकिन असल में जो मायने रखता है वो है हायर एजुकेशन या प्रैक्टिकल एजुकेशन, जो प्रैक्टिकली आप सीखते हैं, वो भी पांचवें घर का स्वामी या सॉरी पुत्र कारक ग्रह जो है वो दिलाता है। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट ज्ञाति कारक, जो 6th largest या सेकंड लोएस्ट डिग्री वाला प्लैनेट है। इसका संबंध बाह्य स्रोतों को दर्शाता है। यह ग्रह दुख तकलीफ भी देता है। आध्यात्मिक साधना, रोग, वाद विवाद, व्यवसाय, परेशानी, रोग मुक्ति या शत्रु भाव से आता है। ये पर्टिकुलरली छठे घर, आठवें घर और 12वें घर के इफेक्ट्स को देता है। ज्ञाति कारक जो होता है, अब देखिएगा इसका बड़ा ही सुंदर एक उदाहरण है। आज वीरेश जी ने भी बहुत अच्छी बात कही है, आज मेरे पर्सनली उनसे बात हुई थी इसके ऊपर। वीरेश जी है क्या लाइफ पे? नहीं है शायद। तो बहुत अच्छी बात कही थी, शायद मैं भूल गया था, उन्होंने याद दिला दिया बहुत अच्छे से कि अक्सर ना ज्ञाति कारक जो ग्रह होते हैं वो दुख देते हैं, और मैक्सिमम टाइम ऐसा देखा गया है कि ज्ञाति कारक ग्रह का जो है स्टोन पहनते हैं लोग। ज्ञाति कारक ग्रह का स्टोन कभी भी नहीं पहनना चाहिए, भले ही वो आपके कुंडली में त्रिकोण भाव का स्वामी हो या केंद्र भाव का स्वामी हो या फिर वो राजयोग कारक ग्रह ही क्यों ना हो। ज्ञाति कारक प्लैनेट का कभी भी जेम स्टोन नहीं पहनना चाहिए, वो हमेशा नुकसान करता है, क्योंकि ज्ञाति कारक जो है वो 6, 8, 12 का रिजल्ट देने लग जाता है, आपके अंदर संघर्ष को दिखाता है, आपका संघर्ष वो बढ़ा देता है, जो है बीमारियां लेके आता है, परेशानियां, मानसिक परेशानियां बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। तो ज्ञाति कारक जो होता है वो बाह्य सोर्स, यानी आपके जो अननोन लोगों के साथ जो कनेक्शन बनता है उनसे आपको कितना लाभ मिलेगा या नुकसान होगा, या ऐसा कह सकते हैं कि गुप्त शत्रु जिसके बारे में, ऐसे शत्रु जिसके बारे में आप जानते नहीं, वही बाहरी सोर्स होता है।
जिसके बारे में आपको कुछ भी नॉलेज नहीं है, ज्ञात ही नहीं है कि वो आपका शत्रु बना पड़ा है और आपके कर्मों की वजह से वो शत्रु बन गया है, और ये ऐसा शत्रु जो कभी सामने नहीं आया है, तो ये बाहरी व्यक्ति बन जाता है। तो इसीलिए ज्ञाति कारक को पहचानना बहुत जरूरी है। किसी कुंडली में बाकी सातों कारकांश को देखना तो जरूरी है ही, ज्ञाति कारक सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो पर्टिकुलर ये एक ऐसा प्लेनेट होता है जो आपके पूरे कुंडली का नेगेटिव साइड ले आता है सामने, नेगेटिविटी को लेके आता है। क्योंकि देखिए किसी की भी कुंडली में हर चीज पॉजिटिव नहीं होता और हर चीज नेगेटिव नहीं होता, मिला जुला के होता है, बैलेंस फॉर्म में होता है, किसी को ज्यादा किसी को कम, लेकिन बैलेंस होता है। तो इसीलिए कुंडली में जब भी चेक कर रहे हो तो जो वैदिक फॉर्मूला वो तो अप्लाई करेंगे, तो ज्ञाति कारक को सबसे इंपॉर्टेंस दें, क्योंकि उसका फलादेश ही व्यक्ति को बहुत ऊपर तक ले जा सकता है या फिर उसको डाउनफॉल करवा सकता है। अगर कहीं से भी वो प्लेनेट पता चला कि ज्ञाति कारक, उसकी डिग्री भी ऐसी पड़ गई है, ज्ञाति कारक तो है लेकिन राज्य कारक ग्रह भी बना बैठा है, तो उसके लिए पर्टिकुलर वो प्लेनेट जो है ना बाधक हो जाएगा, प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। जैसे सपोज किसी का वृषभ लग्न है तो राज्य कारक ग्रह बन गया शनि, नवमेश और दशमेश, भाग्येश और कर्मेश बन गया है ज्ञाति कारक, यानी उसकी जो डिग्री है वो सेकंड हाईएस्ट डिग्री बनी हुई कुंडली में। तो ऐसे व्यक्ति का जब भी शनि की दशा अंतर्दशा आएगी, अगर उसकी बात करें, वैदिक के हिसाब से बात करें, तो उनको संघर्ष करते हुए आगे बढ़ना है, इजीली नहीं मिलेगा, भाग इतना साथ नहीं देगा। लेकिन जब हम इसमें चर में पर्टिकुलर शनि जिस जिस भाव के स्वामी है, चर दशा हम लोग चेक करेंगे, जब राशियों की दशा में चेक करेंगे तो राशि की जब दशा आएगी, शनि से रिलेटेड दशाएं आएंगी, तो वो पर्टिकुलर उस समय में व्यक्ति को प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे, रुकावटें आएंगी, बाधाएं आएंगी, अपने से अधीनस्थ कर्मचारियों के साथ या अपने से जो लोएस्ट डेजिग्नेशन में काम करते हैं उनके साथ इशू आएगा, लेबर कास्ट के लोगों के साथ झगड़ा हो जाएगा, वो एक दूसरे के साथ मतलब एक जैसे ना दुश्मनी वाला फेज आ जाता है। कई फैक्ट्रीज में होता है ना कि लेबर जो है इतना ज्यादा बलवान हो जाता है कि मालिकों को भी मतलब मजबूर होना पड़ता है लेबरों की बात सुनने के लिए, लेबर पूरी कम्युनिटी को एक साथ हो जाती है। तो ये शनि जिनका ज्ञाति कारक होगा वैसे लोगों को फैक्ट्री के कामों में या अपने अंडर में करवाने वाले, जिसको मैन पावर कहते हैं, मैन पावर से रिलेटेड इश्यूज बहुत आते हैं। ठीक है, इसके बाद आते हैं सातवां जो है वो है दारा कारक। दारा कारक होता है पति पत्नी का साझेदार। ठीक है, सातवां घर, सेवेंथ हाउस, ये वाला घर, यानी जैमिनी सूत्रम में देखिए 1 से लेकर 7 का कनेक्शन जोड़ दिया और इसी में सबको पेयर, जैसे पंचम भाव का मैंने पढ़ा है पांचवा घर, तो पांचवें घर के साथ एकादश 11th को भी लेते हैं, जो अपना पुत्र कारक ग्रह जी, पांचवा और 11th वाला इफेक्ट देगा। तो 1 से लेकर 7 के बीच में जैमिनी ऋषि ने शॉर्ट कर दिया, 12 राशियों को छह भागों में बांट दिया, 7 भागों में बांट दिया, और शॉर्टकट में बिल्कुल मतलब इसको कहते हैं ना कॉम्पैक्ट में ले आए। दारा कारक जो होता है वो पति पत्नी के बीच संबंधों को दिखाता है, या सातवां घर आपके लाइफ पार्टनर या बिजनेस पार्टनर को ये दिखाता है। इसका इफेक्ट जो है व्यक्ति के स्टेटस में किस तरह के बदलाव आएंगे, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, पत्नी कैसी मिलेगी। किसी का सपोज अगर दारा कारक बुध निकल आया तो लाइफ पार्टनर आपको ऐसा मिलेगा ना, उसको हर बात समझाना पड़ेगा, बिल्कुल बच्चों जैसी हरकतें रहेंगी, छोटी छोटी बातों पे गुस्सा हो जाना, छोटी छोटी बातों में अटेंशन ढूंढना, या बच्चे क्या करते हैं वो हमेशा अटेंशन ढूंढते हैं, ठीक है। और बहुत प्रैक्टिकली आप ये अगर नोटिस करेंगे ना, पर्टिकुलरली दारा कारक यानी जो प्लेनेट सबसे लोएस्ट डिग्री में है उस प्लेनेट से कनेक्शन आपके अपने लाइफ पार्टनर के नेचर के साथ जोड़ दी, एकदम फिट बैठता है, पक्का बैठता है, ठीक है। तो इस तरह से टोटल 7 भागों में या 7 कारकांश में डिवाइड किया हुआ है ग्रहों को। अब यहाँ पर एक मिनट, मैं एक कुंडली का छोटा सा उदाहरण देख के बताता हूँ। जैसे ये एक कुंडली खोला मैंने, ठीक है, इसमें देखिए स्क्रीन दिख रहा है ना सबको? अब फोन में थोड़ा सा छोटा छोटा दिखेगा तो मैं एक में दूसरा सॉफ्टवेयर खोल लेता हूँ, इसमें थोड़ा छोटा कुंडली दिखेगा।
जी दिख रहा है।
एक लेते हैं कुंडली, ये कुंडली है, ठीक है। अब इसमें देखिए नीचे यहाँ पर डिग्री दिया हुआ है, इस जगह पे डिग्री है, सबसे लो हाईएस्ट डिग्री कौन सा प्लैनेट इस पूरे इसमें बना हुआ है, 24, सूर्य सन जो है यहाँ पर सबसे ज्यादा हाईएस्ट डिग्री में बना हुआ है, ठीक है। तो ऐसे व्यक्ति के अंदर ना बहुत ज्यादा दम्भता है, और इस इंसान को मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ, ये अपने प्रभाव में सबको लेना चाहते हैं, सूर्य का नेचर कैसा होता है? सूर्य क्या है? पालन करता, आत्मा के कारक। लेकिन साथ ही साथ इनका सूर्य जो है, अगर आप सूर्य की बात मानते हैं यानी राजा की बात मानते हैं तो फिर राजा जैसा दयालु कोई नहीं। अगर आप सूर्य के विरोध में चले जाते हैं तो फिर आपका जो है कोर्ट मार्शल हो जाएगा, जाओ <laughs> अपने मेरे राज्य से तुम बाहर निकलो। तो ये इंसान वैसा है, अगर इसकी हाँ पे हाँ मिलाएंगे तो आपको सर में चढ़ा के रखेंगे, अगर आपने ना बोल दिया तो भैया बोलते हैं तू मेरे आंख के सामने से भाग ले अभी, नहीं तो फिर भी तेरी पिटाई हो जाएगी। इतना दम है वो, ठीक है। सेकेंड डिग्री किसका आ रहा है? सेकेंड हाईएस्ट डिग्री है सैटर्न, नहीं मून, 10 डिग्री 51 सेकेंड्स, ठीक है। तो मून किस भाव का इफेक्ट देगा? ये धन देने वाला होगा, धन भाव का और कर्म भाव का इफेक्ट देने वाला होगा। तो इस व्यक्ति का काम क्या है? मून से रिलेटेड है। इस व्यक्ति के तीन तरह के काम है। पहला चावल का काम है, दूसरा पानी का काम है, ठीक है, और तीसरा,
यहाँ पे किसने बोला कि शुक्र सेकंड हाईएस्ट है, एक बार चेक करिएगा, वीनस ही सेकंड हाईएस्ट,
हाँ वीनस, अच्छा वीनस is second highest, right, 19 degree का, राइट। 19 डिग्री के आने के बाद भी ये देखिए वीनस जलज राशि में है, तो यहाँ पर भी इसका इफेक्ट दिख रहा है। पानी का काम है उसका, पानी का स्पेशल काम क्या है? वो शरबत बनाता है। मतलब जो हम लोग वो यूज करते हैं ना, स्क्वाश यूज करते हैं ना, स्क्वाश स्वाद डालने के लिए डिफरेंट फ्लेवर्स यूज करते हैं, तो इनका पानी के इस तरह का फ्लेवर्स का काम करते हैं। तो शुक्र का इफेक्ट आ गया, पानी का इफेक्ट भी है। हाँ, ये आदमी जो है ना, एक चीज इसका बहुत स्ट्रांग है यहाँ पर कि वो चीजों में बहुत ज्यादा परफेक्शन ढूंढता है। इन्होंने जब मेरे से कंसल्टेंसी ली थी तो वो 3 बार आए थे, मतलब कि 3 बार, वो 3 बार तीनों बार ही मुझे कंसल्टेंसी देकर और भी डिटेल में जानने की उन्हें अभिलाषा जगाई थी। तो उनके साथ मैं पक्का 2 घंटे बैठा था, पक्का 2 घंटे, हर एक डिटेल को जानना समझना। थोड़ा बहुत वैदिक समझते थे लेकिन उतना भी नहीं, लेकिन उनको समझ में आता था कि उनको अगर लॉजिकली कोई समझाए तो समझ में आता था ऐसा। अब देखते हैं थर्ड हाईएस्ट मून आएगा, है ना, थर्ड हाईएस्ट 19 वीनस, उसके बाद थर्ड हाईएस्ट मून 10 डिग्री। भ्रातृकारक
थर्ड हाईएस्ट चंद्रमा आया ना।
चंद्रमा, राइट, चंद्रमा है 10.51, सेकंड हाईएस्ट शुक्र है और थर्ड हाईएस्ट चंद्रमा। तो इनके जो है भाई बहनों में इनकी एक छोटी बहन है बस, इनकी फैमिली बहुत छोटी है।
और बहन के साथ इसका बहुत अच्छा रिलेशन है, बहुत सुंदर, मतलब एक जैसा कहते हैं ना कि ये हर काम बिना बहन के पूछे नहीं करता है, बहन के साथ इसका अच्छा रिलेशन है। और इसने एक जो है वो नया अभी मेरे से पूछ रहा था पेट्रोल पंप का काम करने के लिए लाइसेंस अपनी बहन के नाम पे निकालेंगे। तो देखिए वापस लिक्विड आ रहा है चंद्रमा। हालांकि अगर कुंडली देखें तो शनि आ रहा है, तीसरे भाव का स्वामी शनि जो है वो दशम भाव में विराजमान, लेकिन यहाँ पर जो भ्रातृकारक है वो चंद्रमा आने की वजह से अगर ये व्यक्ति अपने बहन के नाम पे भी पेट्रोल पंप खोल लेता है किसी भी तरह से, हालांकि उसने अभी अप्लाई करा हुआ है, हो जाता अगर उसका, तो इसमें भी इनकी चांदी होगी, क्योंकि बैठा हुआ कौन से भाव में, एकादश भाव में, फायदा मिलेगा।
मिथुन जी, यहाँ पे किसी ने बोला कि 8 और 11 में राशि चेंज है शुक्र और चंद्रमा में, तो क्या राशि चेंज का भी प्रभाव होता है जैमिनी में?
क्या क्या 8 और हाँ, स्थान परिवर्तन को नहीं देखा जाता यहाँ पे।
8 11 का राशि चेंज है।
जैमिनी में स्थान परिवर्तन और वैदिक का कोई सूत्र उस तरह से अप्लाई नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर राशियां देखती हैं। जैसे ये राशि है, ये कौन सी राशि है, चर राशि है। चर राशि अपने से दूसरे भाव के स्थिर राशि को छोड़कर बाकी सारे स्थिर में दृष्टि होगी। तो किसमें दृष्टि है, एक तो कुंभ में है, दूसरा वृषभ में है और तीसरा सिंह में है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से राशि की दृष्टि होने की वजह से चंद्रमा की भी दृष्टि इन तीनों जगह पर पड़ेगी। यहाँ पर राशि ग्रहों को कंट्रोल करते हैं। वैदिक में ग्रह जो है राशियों के अनुसार, ग्रह अपने हिसाब से फल देते हैं, लेकिन यहाँ पर राशि के हिसाब से ग्रह फल देते हैं। यहाँ पे स्थान परिवर्तन बहुत ज्यादा इफेक्ट मायने नहीं रखेगा, उस फॉर्मूले को यहाँ पे यूज नहीं करेंगे। इसके बाद आते हैं मातृकारक, फोर्थ हाईएस्ट। फोर्थ हाईएस्ट कौन सा है? फोर्थ हाईएस्ट सैटर्न, शनि, 26 डिग्री, ठीक है। फोर्थ हाईएस्ट प्लैनेट जो है ये सुख और संपत्ति को दिखाता है। तो इस व्यक्ति के पास प्रॉपर्टी तो है, इसके पास 3-4 दुकानें भी हैं, है बड़ा रईस आदमी, लेकिन बड़ा रहता बड़ा ही मतलब जिसको कहते हैं ना सिंपल टाइप।
ठीक है। तो सुख के स्थान पे इसको सुख के हिसाब से चीजें जो है अच्छी मिली हुई है। अगर यहाँ पर देखें, शनि जो है वो मातृकारक होकर दशम भाव में बैठा हुआ है, तो इनके पास 4 दुकानें हैं और 4 दुकानों से किराया आता है, तो ये एक इनकम दे रहा है। सुख की सारी चीजें, अपना घर है, दो घर है, एक अपना घर है मतलब पुश्तैनी मिला हुआ, और एक इनके पास अपना फ्लैट भी है। तो इनको प्रॉपर्टी से बहुत ज्यादा लाभ होता है, एक वो पैसिव इनकम है उनके पास। अब आते हैं पुत्र कारक में। पुत्र कारक देखिए, फिफ्थ जो हाईएस्ट प्लैनेट कौन सा बनता है, शनि के बाद आते हैं जुपिटर, 9 डिग्री 33 सेकंड्स का जुपिटर। ये भी कर्म स्थान में बैठे हुए हैं। इनका एक पुत्र संतान है, लेकिन वो जॉब करता है बाहर किसी मल्टीनेशनल कंपनी में। ये जैसे लिखा हुआ इनका हापुड़ में है, तो रहते हैं वो मेरठ में, जन्म इनका, लेकिन ये हापुड़ मेरठ के निवासी है। और इनका जो लड़का है वो कहाँ काम करता है, बैंगलोर। तो पुत्र से भी इनको लाभ है, पुत्र से भी इनको इनकम आता है। ये इनका बेटा बहुत अच्छा जॉब करता है और जो पैसे हैं वो पैसे अपने फादर को ही देता है, और ये जो है अपने बच्चे के पैसे का वापस जो है इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं करते रहते हैं। तो पुत्र से भी इनको अच्छा खासा लाभ मिलता है, क्योंकि दशम स्थान पे बैठे हुए हैं पुत्र कारक ग्रह। तो एक तो पुत्र जो है वो खुद कर्मठ है, काम करने वाला है और शुरू से ही काम करने वाला था, और दूसरा उससे लाभ भी इनको मिलता रहता है। प्लस ये अपने फील्ड में माहिर इंसान है, क्योंकि पांचवा घर जो है, सॉरी पांचवा कारक जो है पुत्र कारक, ये बुद्धि, उच्च शिक्षा, रचनात्मकता को भी देता है। तो ये इनके पास जो बिजनेस है शरबत बनाने वाला, शरबत की जो स्पॉट्स जो बनाते हैं पर्टिकुलरली, वो लिक्विड ही है। तो लिक्विड वाला जो काम है उसमें वो माहिर इंसान। हालांकि उन्हें किसी ने ये सिखाया नहीं था, उनका जो पुश्तैनी काम ये नहीं था, उनका पुश्तैनी काम खेती बाड़ी था, उनके फादर तक लास्ट जो किसानी थे, लेकिन इन्होंने ये काम अलग से खुद से स्टार्ट किया और उस काम में बहुत एक्सपर्ट बने। आइसक्रीम का भी इन्होंने काम करा हुआ है, लेकिन आइसक्रीम के काम को वो बहुत ज्यादा उनको प्रॉफिट नहीं मिला और छोड़ दिया। लेकिन ये स्क्वॉश वाला काम है ना, इनका अपना खुद का ही ब्रांड है, पर्टिकुलर अपने लोकल एरिया में अच्छा चलता है। ज्ञाति कारक जो सबसे ज्यादा गड़बड़ होता है, जो सबसे ज्यादा मतलब क्या कहते हैं ना, दुख देने वाला ग्रह। तो इसके बाद जो आता है कौन सा प्लेनेट है, जुपिटर के बाद सेकंड हाईएस्ट आता है शायद मरकरी है, सैटर्न, जुपिटर, मरकरी, हाँ 4 डिग्री पे।
तो मरकरी का नेचर क्या होता है? बात करना, ठीक है। मतलब कभी कभी ये थोड़ा सा रफ भी बोल जाते हैं, स्ट्रेट कट रफ भी बोल जाते हैं, फिर माफी भी मांगते बाद में, सर सॉरी सर मैंने थोड़ा रफ बोल दिया, कभी कभी मेरे मुंह से निकल जाता है। तो मैंने बोला कि भैया आप अपना जबान नहीं ठीक करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि देखिए अगर वैदिक से देखें तो सप्तमेश और दशमेश है, सप्तम भाव में बैठे हुए हैं, ठीक है। बिजनेस देंगे, बिजनेस करते हैं ये, लेकिन ये थोड़े से रफ होते हैं, रफ अपने अंडर में जितने लोगों को काम करवाते हैं, अगर ये चिल्ला मिल्ली नहीं करेंगे तो इनका काम बनेगा नहीं, ये भी एक बहुत बड़ी बात होती है। तो जो भी है, तो ज्ञाति कारक की वजह से इनको बहुत सारे नुकसान भी झेलने पड़े। इनको एक नर्व का प्रॉब्लम है, जो घुटनों से नीचे जो हमारा वेरिकोज वेन होता है ना, पिंडलियों में होता है, काफ मसल के बीच में वेरिकोज वेन की समस्या है। देखिए वेरिकोज वेन को अगर देखें हम इस कुंडली में, अगर वैदिक के हिसाब से देखें तो वेरिकोज वेन आएगा 11वां भाव, पिंडलियां जो 11वें भाव को दिखाती है। इस भाव का स्वामी कहाँ बैठा हुआ? अष्टम में बैठा हुआ है। तो वैदिक भी सही कह रहा है कि इनको वेरिकोज वेन से रिलेटेड इश्यूज हैं, और अपना जेमिनी भी सही कह रहा है, क्योंकि ये नर्व से कनेक्शन रखता है, हमारी जो नर्व सिस्टम है उससे कनेक्शन रखता है वेरिकोज वेन, ठीक है। तो देखिए दोनों इंटरैक्ट किस तरह से कनेक्टेड है। महर्षि जैमिनी का रिसर्च वर्क तो सिर्फ इसी में ही था कि पर्टिकुलरली सॉर्ट आउट, सिर्फ प्लैनेट्स को देखो, उनके डिग्री को समझो और बता दो। वो वैदिक के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट बैठता है। वैदिक में कितना लंबा प्रोसेस है देखिए, सात एकादशेश कहाँ बैठा है? अष्टम में, तो अष्टम से रिलेटेड इश्यूज दे रहा है, जबकि यहाँ सीधा सीधा कह रहा है कि ज्ञाति कारक ग्रह है वो बुध है, तो बुध जो है वो वेन से रिलेटेड इश्यूज देता है और उनको वेरिकोज वेन है, तो कनेक्शन किस तरह से मिल रहा है। अब आते दारा कारक, यानी उनके पत्नी कारक, जो सबसे लोएस्ट प्लैनेट है मंगल, बहुत अग्रेसिव है उनकी पत्नी। वो खुद ही कहते हैं कि मेरा हर दूसरे दिन उससे फाइट हो जाता है, झगड़ा हो जाता है। मैंने बोला देखो ठीक है, आपका जो दारा कारक है सबसे लोएस्ट डिग्री का प्लैनेट है, लोएस्ट डिग्री का प्लैनेट हमेशा ना अटेंशन मांगता है। आपने अपने पास्ट लाइफ में कुछ ना कुछ ड्यू रखा है, अपने दारा कारक से रिलेटेड काम को ड्यू रख दिया था, इसी वजह से मंगल आया है जिसको आपको बहुत अग्रेसिवनेस के साथ पूरा करना पड़ेगा। वो अग्रेसिव इसलिए भी होती है क्योंकि आप ठीक से ध्यान नहीं देते हैं। देखिएगा अपना अपना लाइफस्टाइल आप देखिए और <laughs> अपने पत्नी को देखिए, तो वो कह रहे कि बहुत थोड़ी देर सोच के फिर कहते हैं नहीं आप सही कह रहे हैं, मैं कुछ ज्यादा ही काम पे ध्यान देता हूँ। बस आप अपनी पत्नी को ध्यान देना, पत्नी के ऊपर ध्यान दीजिए, वो क्या चाहती है क्या नहीं चाहती है उसका ख्याल रखिए। अब तो दोनों ही कमाते हैं, आप भी कमाते हैं, बच्चा भी कमा रहा है, दोनों खुश रहते, मतलब अब क्या बचा है, दोनों के पास सोर्स ऑफ इनकम। उनकी वाइफ को थोड़ा सा हार्ट का भी इशू है, मतलब शॉर्ट टेम्पर, हाई बीपी है, प्लस हार्ट का भी इशू है। तो देखिए मंगल जो है सबसे निम्न, सबसे लोएस्ट प्लैनेट होने की वजह से उनके वाइफ को वही ये इश्यूज दिया, मतलब पर्टिकुलर इनके कुंडली के हिसाब से ये बन रहा है। मंगल सबसे लोएस्ट प्लैनेट होने की वजह से पत्नी में को गुस्सा बड़ा आता है, छोटी छोटी बातों में क्रोध हो जाता है, और सही भी है क्योंकि ये अपनी पत्नी की और बहुत ज्यादा लापरवाह है, जबकि अटेंशन सबसे ज्यादा उसी प्लैनेट को देना होता है, लोएस्ट डिग्री प्लैनेट को, यानी अपनी पत्नी को, अपने जो सहयोगी है, अपने पार्टनर्स को। इन्होंने अभी तक जो है जितने पार्टनर के साथ काम किया है उनमें इनको हमेशा जो है कुछ ना कुछ इशू आया है, और इसलिए वो पार्टनरशिप में काम करना बिल्कुल ही उन्होंने छोड़ दिया। शुरू शुरू में करते थे, लेकिन फिर बाद में कहा कि नहीं मैं अकेला ही ठीक, क्योंकि सेवेंथ मतलब क्योंकि जो दारा कारक है वो सातवें घर को रिप्रेजेंट करता है, सातवें घर से रिलेटेड चीजों को देता है। तो दारा कारक यहाँ पर मंगल जो है, मंगल से रिलेटेड, यानी अपनी वाइफ को, इनको मंगल से रिलेटेड जो भी इनके इश्यूज है वाइफ के, उसको बहुत माइन्यूटली देखना पड़ेगा, स्पेशली उनके हेल्थ इश्यूज को देखना पड़ेगा। हार्ट है, ब्लड प्रेशर है, ज्यादा ना बढ़े, ऐसा करें कि उनकी बीवी का जो टेम्पर वो शॉर्ट टेम्पर ना हो, शांत हो, शांत रहे ज्यादा से ज्यादा, उनकी अच्छी से देखभाल करना। ठीक है जी। तो ये है कारकांश। कारकांश इस तरह से काम करता है। तो बाकी आप लोगों को जो जो सवाल पूछना है, कहाँ तक क्या समझ में आया, आप आगे सर बताइए।
जी, जिनके प्रश्न हैं वो अपने अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। Please raise your questions, raise your hands. Jaimini sir, आपका सबसे पहले प्रश्न, क्या बात है आज। Please put your mics on. Let me, एक मिनट, एक minute. Yes, you can put your mics on.
हाँ जी,
Thank you.
नमस्कार।
जी नमस्कार सर।
नमस्कार
नमस्कार आपको भी।
नमस्कार नमस्कार।
अभी तक जितना प्रोग्राम देखा अच्छा लगा।
हाँ,
आपने जो राशियों के हिसाब से बताया है, मेरे तीन क्वेश्चन है। इसमें कुंडली मिलान भी होता है क्या?
जेमिनी में पर्टिकुलरली कुंडली मिलान को नहीं देखा जाता, लेकिन फिर भी हाईएस्ट प्लेनेट और लोएस्ट प्लेनेट को हम लोग चेक करने के लिए, मतलब पति पत्नी के कुंडली को हम लोग मैच कराते हैं। ऐसा इसमें कोई प्रोसेस नहीं है कि कुंडली मैच हो, जैसे हम लोग वैदिक में कर लेते हैं।
राइट। दूसरी बात, जिंदगी में कौन सा साल या वर्ष उनको क्या प्रभाव देता है?
हाँ हाँ, ये जो हम लोग जब चर दशा पढ़ेंगे ना, चर दशा, दशाएं जब पढ़ेंगे जैमिनी सूत्र के अनुसार, चर दशा का मतलब होता है कि राशियों की दशा क्या बताती है।
हम्म हम्म हम्म
ठीक है, देखिए जैसे हमारे लाल किताब में कहा गया है कि राहु जो है वो 42वें वर्ष में एक्टिवेट होता है, 42 इयर्स।
हम्म
जब चर दशा हम लोग निकालेंगे, देखा जाएगा कि राहु पर्टिकुलरली उस पर्टिकुलर 42 इयर्स में चर दशा में पर्टिकुलर एक राशि की जो है दशा शुरू हो रही है। तो इसमें चर दशा का एक अलग सिस्टम है, राशियों की दशा के ऊपर हम लोग निर्धारित होता है। तो उसी से हम लोग एक्चुअल जो डेट या उम्र या मतलब निकाल सकते हैं किसी भी व्यक्ति का कि इस वर्ष में या इस आयु में व्यक्ति के जीवन में इस तरह का परिवर्तन है, ऐसा।
ठीक है, बस एक लास्ट क्वेश्चन है।
हाँ,
किसी व्यक्ति का अपोजिट सेक्स से क्या संबंध मिलता है, पता लगता है?
ये जो दारा कारक ग्रह है,
कॉमन हो गया ना, ज्यादातर बहुत होने लग गया।
हाँ, ऑपोजिट सेक्स से कितना उसको ये मिलेगा, अटेंशन मिलेगा या उससे लाभ होगा या नुकसान होगा। ये 7 जो सातवां नंबर बताया था, लोएस्ट प्लैनेट, सबसे लोएस्ट डिग्री का जो प्लैनेट है, उस प्लैनेट से रिलेशन कैसा है वो देखना पड़ेगा। आप ये नोटिस करेंगे।
यह पत्नी का बताया ना आपने, पत्नी बताया, मैं अपोजिट सेक्स की बात कर रहा
हाँ हाँ हाँ, तो इसमें उसको भी जोड़ेंगे ना, सातवां घर तो ऑपोजिट है आपसे, सातवें घर को तो हम वैदिक में वैसे ही ऑपोजिट है।
हूँ। ठीक है, राइट साहब, thank you.
हाँ, thank you Jaimini sir. Mithun ji, एक बार इसके जो कोर्स है करिकुलम है इसको एक बार रीड आउट कर देंगे आप प्लीज?
हाँ हाँ, पहले इसमें देखिए Argala भी पढ़ते हैं कि Argala एक्चुअली,
सर पहले एक क्वेश्चन और बता दीजिए सर प्लीज। सर ये वैदिक में और जैमिनी में क्या फर्क है?
हाँ हाँ बोलिए।
वैदिक एस्ट्रोलॉजी और इसमें क्या फर्क है?
जैमिनी और वैदिक एस्ट्रोलॉजी में फर्क कहा जाए तो दशाओं का फर्क है, और यहाँ पर कारकांश को ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। वहां पर हम लोग कारकांश को देखते हैं लेकिन उसका कारकांश का फॉर्मेट अलग है, और यहाँ पर जो है डिग्री सिस्टम के ऊपर, जैमिनी में डिग्री सिस्टम के ऊपर ज्यादा वैल्यू दिया गया।
इसके अलावा मैं यहाँ पे कुछ ऐड करना चाहूंगा नीना जी।
हाँ जी।
वैदिक तो मदर साइंस है, उसी के बेस के ऊपर बाकी सारी साइंसेज हैं। तो Jaimini is another extended arm of the Vedic itself, जो आपको ये बताती है कि और फॉर्मूले कैसे किस तरीके से आप एस्ट्रोलॉजी में लगाएं ताकि आपकी जो प्रेडिक्शंस हो वो उत्तम हो और उससे आप अच्छे
यस यस, एक्यूरेट है और एक्यूरेट, राइट
नहीं।
रिजल्ट्स प्राप्त कर सकें। तो Jaimini is another extended form of Vedic science.
Right,
Okay, thank you sir.
It is like आप केपी पढ़ते हैं, ठीक है, आप भृगुनंदी नाड़ी पढ़ते हैं, लाल किताब पढ़ते हैं, these are extended form of Vedic. तो in similarly Jaimini is also an extended form of Vedic, but फर्क यहाँ पे ये कि जैमिनी के जानकार अच्छे से डेप्थ नॉलेज वाले लोग बहुत कम है, इसलिए जैमिनी कम बाजार में पढ़ाई जाती है या कम इसका चर्चा की जाती है क्योंकि लोगों को आती नहीं है ज्यादा।
yes. नहीं, और एक चीज डिफर है ना, मतलब एक्चुअली इसका लॉजिक और वैदिक के लॉजिक से थोड़ा सा अलग है, ठीक है, क्योंकि हम जो है वैदिक को ज्यादा प्रैक्टिस करते करते हमारा एक ब्रेन का फॉर्मेट बन जाता है, ये भाव है, ये भाव है, ऐसे चलते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके वैदिक में एक्यूरेसी आए, जैसे अभी सातवां घर, अभी सर जैन जी पूछ रहे थे कि ऑपोजिट सेक्स और सातवां घर यानी पत्नी, दोनों ही वो सातवां, मतलब जो दारा कारक है वही बताएगा।
ठीक है, तो क्योंकि ये शॉर्टकट हो गया। और हम अगर वैदिक में देखते हैं तो सातवें घर को बहुत ज्यादा, या सातवें घर के अधिपति कहाँ बैठे हैं उसको भी देखते हैं, तो बहुत लेंदी हो गया। और ये जो है शॉर्ट में बता दिया कि हाँ पर्टिकुलर ये प्लेनेट आपका जो है ऑपोजिट सेक्स आपके साथ कैसा बिहेव करेगा, या आपकी पत्नी या आपका लाइफ पार्टनर आपके साथ कैसा बिहेव करेगा, वो पर्टिकुलर ये प्लेनेट अकेला ही बता देगा ऐसा।
मगर रीडिंग दोनों की सेम आएगी ना?
यस,
रिप्लाई ये भी वैदिक वाला भी यही रिप्लाई देता जो जेमिनाई ने दिया।
It is like a mathematics.
almost यस,
आप जब मैथ्स पढ़ते हो तो फॉर्मूला कोई भी अप्लाई करो, लेकिन आपका आंसर सेम आएगा। तो only thing in astrology is that जितने फॉर्मूले आपके पता होंगे उतने आप अच्छे से एस्ट्रोलॉजी या प्रेडिक्शंस कर पाएंगे।
सेम आएगा, right
It's all about the astrology, is all about the game of formulas और the concepts.
Right.
Okay
लाल किताब और केपी क्यों पढ़ते हैं? वैदिक से भी तो काम हो सकता है।
हाँ, शॉर्ट करने के, शॉर्टकट, राइट,
नदी क्यों पढ़ते हैं? वैदिक से भी तो काम हो सकता है,
ओके सर।
है ना।
सर लेकिन मेरा जैसे एस्ट्रोलॉजी बेस है नहीं, मैंने कभी करी नहीं है, तो is it
basic कर लीजिए,
पहले बेसिक करें ना?
बिल्कुल करें,
हाँ, ABCD तो आनी जरूरी है अगर सेंटेंस बनाना है तो।
नहीं तो ये हवा में उड़ जाएगा, जैमिनी पूरा हवा में उड़ जाएगा ये
अगर ABCD, अगर अंग्रेजी पढ़नी है तो ABCD चाहिए सेंटेंस बनाने के लिए,
तो आनी। हाँ
हाँ मतलब जैसे हम लोग, हाँ जैसे मतलब थोड़ा सा वैसे प्लैनेट्स मुझे आते हैं, लेकिन एकदम थरो नॉलेज ऑफ एस्ट्रोलॉजी नहीं है।
तो ABCD basics of वैदिक उतना नहीं चाहिए। अगर आपको आता है प्लेनेट, राशि, भाव, उनके उनके एट्रीब्यूट, सिग्निफिकेंस के बारे में ज्ञान है तो आप कर लोगे। अगर आपको प्लेनेट, भाव, राशि, उनके एट्रीब्यूट, सिग्निफिकेंस के बारे में ज्ञान नहीं है तो दिक्कत आएगी।
हाँ
अगर इंत्रा आपको पता है तो आप कर लोगे, सिर्फ इंत्रा चाहिए इसमें।
हाँ, बस
जैसे लगन से ड्रॉ करते हैं ना, वो सब कुछ नहीं आता मुझे ड्रॉ करना है ना, कुंडी उठानी बनानी नहीं आती है
ठीक है, वो
तो थोड़ा सा आपको
मुझे।
कर लेना बेसिक।
थोड़ा आप देख लेना बेसिक्स को।
चलो हाँ
मिथुन जी एक बार ऐसा कैरिकुलम को आप रीड आउट कर देंगे प्लीज।
हाँ, तो Argala और Argala से Phalit, Argala जो है वैदिक में भी है, इसमें भी है, लेकिन वैदिक में Argala उतना इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं जितना इसमें देते हैं। फिर चरदशा जो मैंने कहा है, चरदशा राशियों के हिसाब से, Manduka Dasha भी है, Stable And Brahma Dasha, Narayan Dasha, Navamsa Dasha, Narayan Shool Dasha, Triangle Dasha, फिर क्या है
आतमनाड़ी स्टेट
आत्मनाड़ी स्टेट। इसका नेक्स्ट स्लाइड,
यही है,
और एक ही स्लाइड है, अच्छा हाँ यही है, इतने टॉपिक्स ही कवर हुए।
हाँ।
लेकिन ये सारे के सारे टॉपिक्स जो है ना बहुत ब्रॉड है, मतलब ऐसा नहीं कहना कि बहुत कम टॉपिक है, लेकिन एक एक में ही समय लगने वाला है, बहुत समझने वाला विषय है।
तो these are the broad, हाँ एग्जैक्टली, इसके अंदर डिटेलिंग बहुत है इसमें, डिटेलिंग बहुत है इसमें,
यस यस यस,
राइट।
मेरा एक क्वेश्चन और रह गया।
हाँ जी हाँ जी,
<laughs> बोलो सर, क्वेश्चन बोलो आपका।
<laughs> आने वाला वर्ष या जिंदगी 2-3 साल कैसी रहेगी, वो कौन सा बेस्ट है जिसमें हम देख सकें?
Progression chart, progression chart,
KP, वैदिक,
Progression chart,
कौन सा चार्ट?
progression chart,
progression chart,
अच्छा, वो किसमें, वैदिक में या और किसमें?
गतिमान, वैदिक
Bhaskar theory,
Pardon,
Bhaskar theory, cuspal interlinking, KP का स्टैंडर्ड आर्म, जो
केपी बेस्ड है वो तो।
वैदिक का एक्सटेंडेड।
नीति जी करवा रही हैं, भास्कर थ्योरी जो नीति जी करवा रही हैं अभी,
अच्छा, बस।
that's a Bhaskar theory is a good, that progression chart is a good chart for like looking for the yearly prediction. और लाल किताब से ही पता चलती है, लाल किताब is also good for yearly prediction.
लाल किताब भी, और लाल किताब भी, इससे भी आप वर्षफल निकाल सकते हैं, वो भी अच्छा।
Virtual is very good for Lal Kitab also. Right, Pramila ji आपका प्रश्न बोले
Thank you.
sir इसमें आप रेमेडी भी सिखाएंगे इसका जो भी प्रॉब्लम रहेगा उसे?
बिल्कुल,
जी। रेमेडी तो हमेशा एस्ट्रोलॉजी के साथ चलेगी, बिना रेमेडी के तो एस्ट्रोलॉजी अधूरी है।
हाँ सही बात है।
ओके।
हाँ, रेमेडी तो
और सर ड्यूरेशन क्या रहेगा ये कोर्स का?
2 महीने का कोर्स आएगा ये, I put it here, this course will be of 2 months, right. तो जो हमारे एग्जिस्टिंग पार्टिसिपेंट्स है, for that is 1579 multiply 2 3158, put in together fees 15% discount 2685, new participant 2107 multiply 2, and अगर इकट्ठे देते हैं 25% डिस्काउंट 3158। ये नंबर है, डिटेल है, इन्हीं नंबर पे आप प्लीज डिटेल शेयर करिएगा, राइट। और ये सैटरडे संडे रहेगा, 11 बजे रहेगा, 24 सितंबर यानी कि नेक्स्ट सैटरडे से स्टार्ट होगा कोर्स ये।
ट्वाइस इन अ वीक रहेगा।
Meanwhile all of you can do the enrolment. और कोर्स बहुत ही अच्छा है, Jaimini astrology is very interesting astrology, बड़ा मजेदार सब्जेक्ट है ये jaimini astrology. बड़ा वैदिक के अंदर जहाँ बहुत सिरखपाई है, इसमें सिरखपाई नहीं है। It is very very interesting subject और कुछ बहुत डिफरेंट है जो नॉर्मली पढ़ते आए हैं हम आज तक।
हाँ, जिनको थोड़ा भूख है ना सर, जिनको भूख है मतलब और जानने की, उनको बड़ा मजा है, बड़ा मजा है।
एस्ट्रोलॉजी बहुत मजेदार है, वेरी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट। मतलब एस्ट्रोलॉजी का एक नई रूपरेखा है ये जैमिनी। और जब हम आप लगाओगे चार्ट के ऊपर तो बड़ा मजा आता है इसको लगाने में। मैं आपको बताता हूँ, जिसको एस्ट्रोलॉजी में 3-4 विद्या आती है ना, एस्ट्रोलॉजी वैदिक आती है, जैमिनी आती है, केपी आती है या लाल किताब आती है, तो उसका कॉम्बिनेशन अपने आप बन जाता है। मतलब बना दिखाना नहीं पड़ता, अपने आप बन जाता है वो। उसको लगा के जब इंसान काम करता है बड़ा मजेदार काम होता है, बहुत इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स आते हैं। क्योंकि सारी चीज की डेप्थ के अंदर जाना, बिल्कुल जड़ तक जा पाना, अपने आप में सारी विद्या सूक्ष्म है, पूर्ण है, अपने आप में सारी विद्या पूर्ण है, लेकिन जड़ तक जाना हर एक की विद्या में बहुत टफ है। It require lot of hard work and lot of years of practice, but while putting couple of studies together, modalities together, उसके साथ काम करना बहुत ईजी है और उससे रिजल्ट्स बहुत अच्छे प्राप्त होते हैं। ठीक,
सर लेकिन बेसिक तो आपको थोड़ा सा डालना चाहिए था ना पहले, जो नए हैं वो।
तो मैडम बेसिक का कोर्स अलग है ना, बेसिक का अलग कोर्स है ना पूरा ऑल टुगेदर।
नहीं
नीना जी को रिक्वायरमेंट के लिए अब इसमें भी ऐड कर देना पड़ेगा।
नीना जी आप एक काम कर सकते हो, अगर आपको बेसिक्स करना है तो you can do the basics with the videos, जो बेसिक्स की हमने किया था रिसेंटली को, उसकी वीडियो से कर सकते हैं आप।
हाँ।
उसके लिए अकेडमी में आप अलग से संपर्क कर लीजिएगा, मैंने लिंक दिया अकेडमी में के लिए ज्वाइन करने के लिए, तो वो हो सकता है उससे।
हाँ।
तो we will help you,
sir आप जब कराएंगे तभी होगा वो, नहीं तो नहीं समझ आएगा वीडियो से।
try करें, हम करवाएंगे उसको, जब रिपीट करवाएंगे तो आप उसमें एनरोल फ्री करेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एनरोलमेंट देते हैं। Academy will give the repeat free always. So कोई भी कोर्स अकेडमी करवाती है उसका रिपीट फ्री मिलता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ हाँ।
You can always be part of it that way, ठीक है, right.
Okay.
Sir Mithun sir के हिसाब से कौन सा ऑकल्ट फील्ड का टॉप रखेंगे, वैदिक को या केपी को या जेमिनी को या लाल किताब को?
Every modality is there on top, every modality is on top, क्योंकि हर मोडालिटी अपने आप में पूर्ण है।
नहीं नहीं, वो तो है सर, एज अ स्टूडेंट कौन सा मतलब ज्यादा
आप जैसे मैं बताता हूँ सर, मैं बताता हूँ।
आपका चॉइस जो आपको जल्दी से कनेक्ट करे, it is up to you.
हम इजीली।
मैं भी एस्ट्रोलॉजी करता हूँ, मिथुन सर भी एस्ट्रोलॉजी करते हैं, हम लोग लाल किताब इंतरा नहीं करते हैं, नीति मैडम करती है एस्ट्रोलॉजी, वो लाल किताब बहुत करती हैं।
यस यस,
तो it is connect of everybody their own, ठीक है।
आप जब, हाँ, आप जैसे प्रमिला जी, जब आप इन सब विषयों को पढ़ने लग जाएंगे ना, तो आपका ब्रेन जिस चीज को इजीली ले लेगा आपके लिए वो बेस्ट है।
मैं
बस ये समझ के चलो, हर किसी के लिए हर एक अप्लाइड नहीं होता, लेकिन बेसिक होना, बेसिक जानना जरूरी है। और बाकी जो है, कईयों को लाल किताब बहुत जल्दी समझ में आता है, वैदिक नहीं समझ में आता है। वैदिक पढ़ते हैं बस नॉलेज के लिए, लेकिन लाल किताब ऐसे पकड़ लेते हैं झटके में, ठीक है। कईयों को केपी बहुत इजी लगता है, फटाफट कैलकुलेशन करते हैं, निकाल देते हैं, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है कि आपका माइंडसेट किस लेवल पे है, आप किस चीज को बहुत जल्दी ग्रास्प कर लेती हैं। वो बताइए सर।
बिल्कुल ठीक बोला मिथुन जी आपने, you are absolutely right. तो राहुल जी का इसी में एक क्वेश्चन है, राहुल जी आपका क्वेश्चन बोले।
Sir
Good to if you can put your video on, thank you.
yes sir. Sir मैं कैसा क्वेश्चन है सर मेरा, सर पामिस्ट्री से जुड़ा हुआ है सर मेरा क्वेश्चन।
Palmistry की क्लास है पूछते, चलिए आप पूछिए, कोई बात नहीं।
सर क्या सर मुझे अच्छा लगा सर आपका कोर्स सर। वैसे तो सर मेरे पास दो बुक है सर, ये एक तो सर ये बनावट की दो एक खरीदी थी सर मैंने 18 या 19 में। हालांकि थोड़ा बहुत बेसिक तो मैंने थोड़ा सीखा है, और जो बीमारियों से जुड़ा हुआ है ना सर, वो उसको मुझे थोड़ा सा जानना है उसका, जो मेडिकल वाला है ना सर उसका।
हाँ अभी, हाँ हाँ बोलिए।
राहुल जी एक मिनट, मैं जवाब देता हूँ। राहुल जी, मेडिकल ना हर एस्ट्रोलॉजी के अंदर होती है, चाहे वो जैमिनी हो, चाहे एस्ट्रोलॉजी वैदिक हो, चाहे लाल किताब हो या कुछ भी।
अच्छा
तो जैमिनी के अंदर भी मेडिकल अपनी जगह लेती है। दूसरी बात रह गई बुक्स की, यस पामिस्ट्री जो या जो भी कोई मॉडलिटी है, बुक्स के साथ मास्टर जुड़ी है।
ओके।
खाली बुक से काम चलता तो फिर शायद हमें क्लास करी कभी स्कूल जाने की जरूरत ही ना पड़े, स्कूल ही ना जाना पड़े हमें।
नहीं सर, वो तो मुझे करना पड़ेगा सर। एक्चुअली क्या है सर, मेरे फैमिली में ना मेरी मदर को जैसे कैंसर हो गया था, और अभी मेरी दूसरी मेरी मम्मी की जो सिस्टर है उनको भी अभी डिटेक्ट हुआ है, उनके दो सिस्टर हैं।
मैं शॉर्ट में आंसर करता हूँ Rahul ji, sorry to interrupt your question. Medical astrology, medical palmistry is going to start from next week. Already हमने वेबिनार किया है मेडिकल पामिस्ट्री का। आपकी हाथ की रेखाएं आपकी मेडिकल स्टेट को बताती हैं एंड मिथुन सर ही करवाएंगे वो।
अच्छा,
तो मेडिकल पामिस्ट्री का advance course is going to start from next Saturday.
हाँ जी,
You can do that very well and उससे आपको बहुत ज्ञान मिलेगा मेडिकल सब्जेक्ट के ऊपर, वो मेडिकल पामिस्ट्री के माध्यम से, ठीक है।
यस सर,
So you can do that. वो नेक्स्ट वीक से स्टार्ट है, वो भी
ओके सर। थोड़ा भी बेसिक नहीं किया था उसका मैंने, तो उसका क्या करना पड़ेगा basic?
आप कर लेंगे। Basic अगर आपको करना है पूरा तो आप वीडियो के माध्यम से कर सकते हैं, बेसिक्स आ जाएगा। बाकी उसको जो आपके प्रश्न बीच में आएंगे वो मिथुन सर वहां पे प्रश्न बीच में क्लियर कर देंगे,
Yes sir, okay, thank you.
ठीक है। All right, thank you Jaimin sir.
Sir इसके नोट्स मिलेंगे या लिखने पड़ेंगे हमें क्लास?
एक बार कुछ आपको लिखने पड़ेंगे, कुछ हम आपको देंगे, कुछ हम आपको बुक्स दे देंगे, ठीक है, और पीडीएफ के फॉर्मेट में उससे आप कर लेंगे। कुछ आप अपने नोट्स बनाएंगे तो आपके लिए हैंडी रहेंगे, आपकी समझ के अनुसार आपके लिए हमेशा काम कारगर रहेंगे।
हाँ मैं बताऊं, वीडियो में जब हम लोग ये करते हैं ना, क्लासेस करते हैं, वो रिकॉर्डिंग में रहते हैं, तो जहां पर समझ में नहीं आता वो बार बार आप वहां पर ऐप में जाकर उस रिकॉर्डिंग को बार बार सुन सकते हैं। उससे क्या होता है कि कम से कम जहां पर आप फंस जा रहे हैं उसको रिपीट करने से वहां से कुछ ना कुछ सोल्यूशन निकल के आता है। और बुक्स तो रहेंगे ही, बुक्स तो रेफरेंस है ही, मैं बता दूंगा आप लोगों को कौन सा बुक्स आपको लेना है और कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है।
राइट,
सर टाइमिंग क्या होगा इसका एंड कौन से दिन होगा?
सैटरडे संडे 11 बजे,
Okay sir.
Saturday Sunday 11 बजे इसका, ठीक है। जैमिन सर आपका प्रश्न एक बार फिर,
हाँ जी, तो क्या करना है?
Sir not fair sir, absolutely not fair. 11 बजे
क्यों
<laughs>
तो हम लाइव क्लास अटेंड ही नहीं कर पाएंगे।
सुबह के 11 बजे? सुबह के 11 बजे।
हाँ वो ठीक है। I thought रात के बारे, आप लोग का
अरे मैडम
रात नहीं
कुछ पता नहीं ना। You are very
अच्छा
<laughs>
fond of this midnight hour. <laughs>
इतनी रात को कौन करेगा, बाप रे, मैं ही सो जाता हूँ।
वही तो, अरे my God. हाँ सुबह 11 बजे, yes, feasible, right, thank you.
हाँ जी।
जी
मेरा एक क्वेश्चन है कि जेमिनी ये करने के लिए क्या बेसिक कुछ करना जरूरी है या सीधे हम आ सकते हैं?
सर आपको बेसिक आता है, you know very well basics, ठीक है, फिर भी कुछ नहीं होता।
फिर भी मैं क्या करूं?
आप क्या करो, आप कोर्स करके जैमिनी सीखो।
कुछ वीडियो मिल जाए बेसिक के तो मैं सुन सकता हूँ।
आप
जेमिनी सीखने के लिए तीन चीजें आनी तो जरूरी है। एक है ग्रहों का नेचर, भाव विचार और राशियों का नेचर। बस ये तीन चीजें अगर क्लियर है तो जेमिनी भी आ जाएगा, इजीली आ जाएगा।
अच्छा, एक और।
क्या आप आज प्रश्न बैंक लेके बैठे हो क्या? हाँ
उनकी
इतना समय हो गया आपको देखते हुए, आज पहली बार लगा ना आपको, कभी एक्टिव ही हो सकता हूँ।
अच्छा नहीं, मेरी क्लास में प्रश्न ही नहीं होते आपके।
सर ये कोर्स होने के बाद एडवांस भी रहेगा या ये इनफ है?
देखो, this is a one very strong course itself. Advance का जहाँ तक बात है, हर चीज की आगे की विद्या तो होती है। It's all depend कि हमारी पार्टिसिपेंट्स की डिमांड क्या होगी। अगर होगी we will design it. अगर this itself ए संपूर्ण कोर्स, अपने आप में काफी चीजें इसमें आपको सीखने को मिलेंगी। Spite of the fact that हमारे पार्टिसिपेंट्स की डिमांड के अनुसार we will plan it out.
अच्छा, अलका जी क्या पूछ रही थी अभी? अलका जी क्या पूछना चाह रही थी?
यही यही पूछना चाह रही थी मैं भी, एडवांस लेवल भी है क्या? तो मेरा वो कवर हो गया।
As of now there is no plan.
Okay, और टाइम 11 से थोड़ा आगे पीछे हो सकता है।
11 के 11:15 हो जाएंगे,
<laughs> नहीं, मतलब शाम का सैटरडे थोड़ा मुश्किल है, संडे तो कर पाऊंगी। चलो देखते हैं।
देखते हैं। ठीक है जी
सैटरडे आप रिकॉर्डिंग ले लेना, रिकॉर्डिंग ही सुन लेना, मतलब देख लेना।
सर मैं इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, मैं कर पाऊंगी इसको अच्छे से कि नहीं कर पाऊंगी, क्योंकि
जी मैडम, आप कर पाओगे। इसमें
एस्ट्रोलॉजी भी मेरे को समझ नहीं आती।
एस्ट्रोलॉजी अगर वैदिक समझ में नहीं आता तो Jaimini is very easy than Vedic. Vedic के अंदर तो काफी फॉर्मूले कॉम्बिनेशन बनाने पड़ते हैं, बट जैमिनी के अंदर सब रेडीमेड होता है, तो there is inter फॉर्मूले कॉम्बिनेशन बने बनाए होते हैं उसमें। So comparatively it is very easy,
बाकी सर ये तो पता है कि 12 राशियां होती हैं, इतने इतने डिग्री होती है, ये भाव होते हैं, मतलब सुना हुआ है, इंट्रोडक्शन मालूम है, बट उसमें प्रेडिक्शन नहीं आता मेरे को।
but ये इतना ही चाहिए जैमिनी के लिए, इतना ही चाहिए। हाँ, उस प्रेडिक्शन जैमिनी बताएगा,
Okay sir.
Right. किसी और का कोई प्रश्न, किसी का कोई विचार? सबके आज बत्तियां बहुत सारी बंद है। ये सुमित खाना जी ने एसके कैसे लिखना शुरू कर दिया? सुमित खाना जी, ये एसके कैसे हो गया?
पता नहीं कि एसके कैसे। नमस्कार आचार्य जी।
नमस्कार, ये नाम ठीक करें आप अपना।
सर वो तो आपने ठीक करवाना है, वो आपको मैंने फोन करना है किसी दिन।
ठीक है, आप कर लेना। राइट। किसी का कोई प्रश्न, किसी का कोई विचार, किसी का? जी आरटी बर्ड वीडियो, आपका नाम बताएं।
रीटा धोलकिया।
अच्छी
सर मुझे ये पूछना है कि लाइव चार्ट भी आप साथ में डिस्कस करेंगे ना?
जी मैडम, हमारे सारे कोर्सेज के अंदर लाइव चार्ट होते हैं।
और जो दशा है आपने बताई है वो चार्ट के ऊपर सीधा अप्लाई करना सिखाएंगे?
हाँ, तभी तो सीखोगे,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, चार्ट के ऊपर अप्लाई करें।
तभी तो सीखोगे आप।
सर ये कोर्स की फीस कितनी है सर?
ये कोर्स की फीस मैं एक बार दोबारा लगा रहा हूँ, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसमें डिटेल यहाँ पे है।
फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेंट जो होंगे उनकी फीस 2107 पर मंथ, 2 महीने की जर्नी है, 4214 होगी। बट अगर आप इकट्ठा पे ऑफ करते हैं तो 25% डिस्काउंट देती है अकेडमी, तो फीस बनेगी 3158 रुपीज। ठीक है।
ओके,
सैटरडे संडे इसकी क्लासेज होंगी 11 AM, 24 सितंबर से स्टार्ट होगा, which means next Saturday से ये स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है।
नेक्स्ट सैटरडे से स्टार्ट होगा।
हाँ,
और 11 टू कितना? 2 आवर्स?
11 से नॉर्मली 1.5 से 2 घंटे लगते हैं क्लास में
2 आवर्स।
अप्रॉक्सीमेटली। कई बार 2 घंटे से प्लस भी हो जाता है, कई बार 2 घंटे 15 मिनट कम भी हो जाते हैं, अब अबाउट 2 आवर्स।
Okay, 2 आवर्स। अच्छा, और सर रिकॉर्डिंग जो आप देंगे वो परमानेंटली हमारे पास रहेगी
जी रिकॉर्डिंग आपके पास आएगी, एप्लीकेशन पे रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी, रिकॉर्डिंग आपके पास आएगी।
और PDF के रूप में कुछ नोट्स वगैरह मिलेगा?
PDF की नोट्स में कुछ नोट्स जो जैमिनी के हमारे पास होंगे हम बुक शेयर कर देंगे आपको PDF, नहीं तो मिथुन सर आपको बताएंगे कि कौन सी बुक रेफर करनी है, वो बुक आप अमेज़न से भी ले सकते हैं। वो बुक सस्ती बुक्स हैं, महंगी नहीं है बुक्स ये, तो वो आप रेफर कर सकते हैं, मिथुन सर बता देंगे वो भी।
ओके, हाँ हाँ, ओके।
सर
ठीक है।
सर ये जैमिनी बुक हिंदी में भी मिलेगी क्या?
बुक की जगह आप जो PDF बनाते हैं ना सर, वो बहुत अच्छे रहते हैं।
जैमिनी सर गूगल पे हिंदी बुक्स हैं, उस पर अमेज़न पे हिंदी बुक्स अवेलेबल है,
ठीक, राइट। हिंदी बुक तो अवेलेबल है, पर जो ये बताना चाहता हूँ उस हिसाब से कौन सी हिंदी बुक है?
वो उसी हिसाब से बताएंगे ना, उसी हिसाब से बताएंगे ना ये।
हाँ वो उसमें बताएंगे बताएंगे।
हाँ ठीक। ये हेलो मैडम आपने क्या बोला, हमें समझ में नहीं आया। Hello madam.
Sir मैं ये बोली कि आपसे मैंने जो भी कोर्स किए हैं अब तक, उनमें से जो आप ना PDF provide करते हैं ना, बहुत बहुत शॉर्टकट रहते हैं और बहुत ज्यादा मतलब फुलफिल उसमें सब कुछ पूरा वो रहता है।
हाँ जी,
तो सर बुक की जगह ना, क्योंकि इतना पढ़ने का मन नहीं करता,
धन्यवाद। <laughs>
<laughs> इसलिए तो वीडियो है, इसलिए तो वीडियो बनाया। पढ़ने का मन नहीं करता दोबारा से वीडियो देख लेना कहाँ पे गलती हो रही है।
और वीडियो में सर फोन आ जाता है, फिर वो भटक जाते हैं। जितना लाइव क्लास में कंसंट्रेशन होता है उतना video में नहीं होता।
देखेंगे वो, will see that कि कुछ हम पे समरी ऑफ नोट्स अगर बन पाएंगे तो will try and help.
जी sir, ji sir.
Right. Any other questions anyone have? कुछ शेयर विचार करना चाहे? आज सबके वीडियो बंद होके समझ में नहीं आ रहा मुझको, I am not feeling comfortable. ये सारे तुलिका जी यहाँ पे थी, अभी नहीं नजर आ रही, और ये Anita जी
Sir time 10:30 बजे हो गया, लेट के बात कर रहे हैं इसलिए सब लोग बंद कर दिए।
नहीं, मेरे पास 11 बजे वाले लोग हैं यहाँ पे, मेरी क्लास के 11-11 बजे वाले लोग, उनकी वीडियो ऑफ कैसे है?
सब आज कोई दिशा भाव का कोई बात रहा होगा, नक्षत्र वगैरह का, इसलिए लोगों ने वीडियो ऑफ कर रखे हैं।
<laughs> ठीक है, राइट, ओके। प्रवीण जी 11 बजे की क्लास के है, जैमिनी सर 11 वाली क्लास के बैठे हैं यहाँ पे, ये सोते नहीं है ना, सोते थे 12:30 बजे तक भी नहीं सोते ये तो।
चलिए, ग्रेट। तो this course is going to start from the 24th of this November next week. जो लोग इच्छुक हैं इसको एनरोल करें। It's a very very good study. Jaimini astrology is a very good study. And अच्छी बात यह है कि Jaimini astrology with the combination of certain other courses जिन लोगों ने किया, list we will share to you very soon. Jaimini astrology is a eligible course for the post graduation certification. Post graduate certification के लिए एलिजिबल कोर्स है ये, उसकी एक लिस्ट हम बना के आपको जल्दी शेयर करेंगे। But this course is eligible course for that. तो जो लोग इसमें एडमिशन लेंगे, they all are eligible for with certain set of combination for post graduate certification. Right. So I think Mithun ji आप कुछ कहना चाहेंगे? मिथुन जी?
नहीं, बस मेरे लिए तो बस सवालों के उत्तर, सवालों के जवाब तो दे दिए।
राइट। तो आज के लिए हम आप सबसे आज्ञा चाहेंगे। Thank you and next Saturday को मिलेंगे फिर से jaimini astrology के साथ। आप सबके समय के लिए धन्यवाद। Thank you, thank you, good night, thank you,
Thanks very much.
नमस्कार, धन्यवाद।
Thanks very much, Mithun ji and Rajiv ji both.
thank you, thank you, नमस्कार,
ना
Thanks. Looking forward now.
thank you, thank you, नमस्कार, thank you Sunita ji, thank you,
We'll join on Saturday. Yes.
Mithun ji, Rajiv ji और पीछे बैक एंड में जो काम करने वाले हैं सबको धन्यवाद। आप सबको नमस्कार।
धन्यवाद सर, धन्यवाद sir, thank you, thank you.